मैं आपकी लवर गर्ल आज आपको एक्स्प्रेंग करूंगी एक सूपर हेट चाइनिस रोमेंटिक मुवी को जिसका नाम है आई बिलोंग टी यू दोस्तों ये कहानी दो रेडियो जोकिस के साथ शुरू होती है जिनके बीच एक बैट लगती है और आगे क्या होता है ये जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखना दोस्तों मुवी का पहला सीन बारिश के रात से स्टार्ट होता है जिसके बीच इसके मेन केरेक्टर्स जैन और यू चाइना के नमबर वन रेडियो शो पासिंग ठूर यूर एंटायर वर्ल्ड के आरजे यानि रेडियो जोकिस थे और कोलेज के तिनों में एक दूस्ते को डेट कर रहे थे इसमें ये लोगों से हैपी मुमेंस से भरी लाइफ की बाते कर रहे थे इसे बीच वो एक लड़की के साथ रेडियो पर कनेक्ट होते हैं जो उन्हें बताती है कि आज उसका वर्त है मकर उसके साथ सेलिब्रेट करने के लिए कोई भी नहीं है और उसे अक प्ले होता है और पता नहीं क्यों मगर उसके साइड में बेठी यंग उसे कमेंट करके कहती है कि मुझे तुमसे ब्रेक अप करना है तुम आज़े तो अच्छे हो पर उतने अच्छे रियलिटी में नहीं आखिर हमने लाइफ में कभी रूमेंटिक मेमरिस बनाई है उनकी ये बाते उनके सारी ओर्डियंस तक पहुश जाती है और सभी लोग उनके बीच हुए इस आर्ग्यूमेंट को सुनकर शोग हो जाते हैं लोग अलग अलग तरह की बाते करते हैं उन्हें आज़े चेन एक दोगले इंसान की तरह लगने लगता है जो कि सिर्फ शोग पे अगले सीन में हम चेन की मोम को देखते हैं जिन्हें बिमारी के चलते चीज़े भूलने की आदत हो गए थी यहां उसका बेस्फरेंड शेंग जो की एक मोटू था वह अक्सर अपनी क्यूट से कर्फरेंड जूही के साथ वीडियो कॉल्स क्या करता था यह दोनों कोलेज के विदेश चा कर रेडी थी शेंग अलग-अलग काम करके पैसे कमाता था और सारे पैसे उसे भीजा करता था इनके अलावा वहां एक स्मार दिखने वाला साइंस लवर शीवा भी रहता था वह अजीब हो गरीब एक्सप्रेमेंस करता रहता था जिनकी वजह से एकसर चोटी मोटी चीज़े तूटती रहती थी जिसके चलते लीजी नाम की लोकल पुलिस ऑफिसर उसके आसपास खूंगती रहती थी ये इनका रोज का काम था मगर शीवा को ये नहीं पता था कि लीजी उसे पसंद करती थी शीवा का ध्यान तो सिर्फ इन्वेंशन पर ही रहता था चैंग उसका दोस शैंग, साइंस लवर शीवा ये सारे एक ही अपार्टमेंट में रहते थे शीवा एक गरीब लड़का था और इसके चोटे मोटे खर्चों में चैंग उसकी मदद किया करता था एक दिन सूडियो में कुछ नए इंटरंस आये थे जैसी ही मेनेजर येंग यानी चैंग की एक्स कल्फरेंट उनसे पूछती है क्या तुम सब में से कोई है जो चैंग की टीम पर काम करना चाता है तो सिर्फ एक लड़की इस बात के लिए तयार थी इस लड़की का नाम था यूमी जो की चैंग की फैन थी और वो उसके शो को बहुत पहले से पसंद करती थी यूमी उसके साथ काम करना चाहती थी जिसकी उमीद शायद खुद चैंग को भी नहीं थी इवनिंग टाइम में जब चैंग और यूमी एक साथ शो होस्ट करते हैं तो उन्हें इस दोरान किसी आत्मी का कॉल आता है जो उन्हें बताता है कि उसे डड़ है कि इसने अपनी वाइब पर शक करने के बचाए कुछ उसके सात बेठ कर बात करकर उन डिफ्रेंसेस को कम करने की सला देतीлаг。 उसकी इस जवाब को सुनके noodleÌज कारा जेन भी इंप्रेस होता है. शो के बाद चेन उसे एप्रिशिट करने के वज़ाएं उसे एक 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 फायर कर देता है कि जरूर तुम्हें यंग नहीं इंडारेक्ली मुझे गलत साबित करने के लिए भेजा होगा यूमी को अचानक चेन की डाच सुनकर बहुत पुरा लगता है और उसकी आखों में आशू आ जाता है जब चेन अगले दिन अपने लास्ट शो की रेटिंग सुनता है तो उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसका शो बहुत टाइम के बाद नमबर टू के पोजिशन पे था वो यूमी से कलके रूट बहुवर के लिए माफ़ी मांगता है और उससे शो को कंटिन्यू करने के लिए मना लेता है यूमी भी काम फे बापस आने के लिए एकसाइटेट होकर टेरिस पे स्पीन करने लगती है इसके बाद हम शेंग और शिबा को देखते हैं जो एक साथ मिलकर एक नया घर लेने के लिए पैसे इखटे कर रहे थे दरहसल शेंग अपनी गर्फरेंट जूरी को अपने साथ एक अच्छे घर में रखना चाता था क्योंकि उनके अपार्टमेंट की कंडिशन जादा अच्छी नहीं थी मगर चैन इस बात से नाखुश था कि उन दोनों ने उसे अपने इस फैसले के बारे में कुछ बताया तक नहीं जब वो स्टूडियो वापस जाता है तो हम यंग को क्यूमी से बात करते हुए देखते है जो कि उसे चैन का शोड़ कर उसके साथ काम करने की सला देती है इनकी बात सुनकर चैन गुस्से में यंग की कमप्लेंट ओफिस के सीनियर मेनेजर से कर देता है लेकिन ओफिस के स्टॉप यंग की साइड लेते है क्योंकि उसी का शोड़ नंबर वान की रेटिंग्स पे था उल्टा वो चैन को कामचोर बताते है और अपनी इंसल सुनने के बार चैन उन्हें चैलेंज करता है कि वो सभी को गलत सावित करके ही रहेगा और उसका शोड़ जल्द ही नंबर वान पोजिशन पे होगा और फिर यंग को मुझसे शादी करनी ही होगी जैसा कि उसने कहा थ जबाब में यंग उसे कहता है कि अगर तुम चैलेंज हर बार की तरह हार गए तो तुम्हें आयम एडिट का पोस्टर लेकर पेरेट करनी परेगी रात को बारिश में जब चैन घर वापस जाता है तो उसकी मौम सीरी पे बेठी उसका इंतजार कर रही थी मकर चैन जब उन अंदर का वह फाइटिंग एटिट्यूड नजर नहीं आ रहा था जिसके चलते उसकी रेटिंग्स बर गई थी जैनों से जोश में लाने की कोशिश करता है पर बदकिस्मिती से ऐसा नहीं हो पाता है शो के बाद वो दोनों घर जाते जाते बाते करते हैं और यूमी उसे ब ही 87 फाइनली वह यूसे पूछती है कि तुम मुझे देख के भागती क्यूं रहते हो क्या तुम्हें मुछे डर लगता है और तुम को कम कर अधों लेते जवाब हमने उसे बताता है कि में बड़ प्रोजेक्त के उपर काम कर रहा है हूं और मेरा बाई मुझे पैसों की कमी नहीं होने देता है वो उसे पूछती है कि क्या कोई गर्फर्ण वो उसे बताता है कि तुम भी तो अपने रिलेशन के बारे में कुछ बताओ ली जी बताती है कि उसका फ्यांसे उसे चाद्स के जूटे सपने दिखा कर भाग गया था और तब सी उसने किसी को date नहीं किया था वो दोनों अब एक दूसरे के बारे में काफी कुछ चांते थे इसके बाद जैन मोटु शेंग और शिवा तीनों घर खरिदने के लिए एक दूसरे को कॉंग्रिचुलेट करते हैं और शेंग बहुत खुश होता है क्योंकि अब वो जुही को अपने पास बुल करते हैं इसके बाद रेटिंग्स के चैलेंज का आखरी दिन आता है दोस्तो रेडियो शो चैलेंज के इस आखरी दिन में अचानक यूमी की तब्यद बहुत जादा खराब हो जाती है और इसी वजह से उसके बतले चैन को अकेले ही लोगों से इंटरेक्ट करना पड़ता ह दोस्तो अब आगे क्या होगा या आज रात का वक्त खतम होने तक जेन अपनी शर्ट के हिसाब से रेडियो शो की रेटिंग्स को टॉप पर ले जाब पाएगा या फिर उसे हार मानकर सब के सामने लूजर का टेक लगाकर शर्मिनदा होना पड़ेगा आखर इसमें आगे क क्या होगा यह जानेंगे हम इस मूवी के एक्स्प्रेइनर के नेक्स्ट पार्ट में दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइप शेयर और सब्सक्राइब जरू करना मैं आपसे इसकी नेक्स्ट पार्ट में मिलूंगी तब तक के लिए बाई बाई सबस्क्राइब आपसे शगरूझ करना मैं आपसे और रहा जार आपसे लास से लाइब का वैजेगे